रिम्स में लाजरत लालु यादव से तक्रीवन पाच घंटे चली मुलाकार के बाद पूर्व मुख्यमंत्री रावरी देवी नेता प्रतिपक्ष तेजश्वी यादव और तेजपताव यादव पहार निकले इस दोरान तेजश्वी यादव नेता प्रतिपक्ष बिहार विधान सभा ने अपने पिता लालु पिशाद यादव के स्वास्थ पर चिंता जाहिर करते हुए कहा की फिलहाल लालु जी की तब्यत चिंता जनक बनी हुई है उन्हें पूर में ही हाट की सरजरी की गई है केटनी भी 25 प्रतिशत ही काम कर रही है क्रेटिन लैवल भी बड़ा हुआ है ऐसे में लंग में इंफेक्षन चंता का विशा है हम लोग उनके सारी जार्ज रिपोर्ट आने का इंतजार कर रहे हैं जिसके बाद आगे का परिवार की लोग बहतर इलाज चाहते हैं लेकिन जब तब पूरी जार्ज रिपोर्ट नहीं आ जाती तब तक हम लोग कोई निर्णे लेने की स्थिती में नहीं है आप सब लोग जान रहे हैं लेकिन भारी गिरावट जो है सांस लेने में भी दिक्कत हो दिये हम लोगों को चिंता हो गया था कि कल कहीं है लेकिन वो तो टेस्ट रिपोर्ट सारे आ जाएंगे जब तक अनलाइस नहीं किया जाता है इस चीजों का इलाज यहां हो सकता है कौन सी चीजों का इलाज यहां नहीं हो सकता है तो यह तो दिया है तो review बात भी अब यह सुनने में आरा किनके लंक्स में भी पानी पर लग्ज में पानी आजाती है और जब किडिनी मात्र जब पचीस फिसे दें काम कर रहा है और प्लस आप हाट पेशेंट है और आपको शुगर की बिमारी है और उम्र जो है वो 70 प्लस है तो जाहिर सी बहुत के हम लोगों की चुनता है और कोई भी चाहिएगा कि बैतर से लोगों को लेकिर आपके जितने सवाल हैं जब तक सारे रिपोर्ट्स नहीं आ जाते हैं जब तक रिपोर्ट्स डॉक्टर जो हैं वो देख करके उनका क्या राय है जब तक वो नहीं बताएंगे तक हम लोग इस पर आज शाम के भी तरह थाब होगे आपके सामने भी बहुत जो है चिंता जनक है अभी आप कहे दें कि भाई नहीं ठीक नहीं सांस लेने में कटनाई आ जी है क्रियेटीन जो है वो बढ़ गया है पहले से तो चिंता जनक स्थिती है तेजस्वी एक सावाब तर आप लोग रिपोर्ट का इंतजार करेंगे राचिर आप लोग रूट एक सवाल मुख्यमंत्री जिसे भी होनी है कितने हैं रात्रे उनको जो है डिटेक्ट हुआ था कि उनको निमोनिया है अब लोगों की चिंता जो है काफी बढ़ गई और पुरे चेहडे पे जो है सूजन जो है वह आप लोगों ने भी देखा होगा जब वो टेस्ट की प्र अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें सब्स्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना पूलें